जल्दी मिलने वाली चीजें ज्यादा दिन तक नहीं टिकती और जो चीजें ज्यादा दिन तक टिकती हैं वो जल्दी नहीं मिलती जी हाँ, हर फिल्ड में, जिस छेतर में आप लोग हैं, उस छेतर में आपको क्या करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, उसमें थोड़ा सा समय लग सकता है, अगर समय अधिक लगे, तो समझ जाना कि आप एक गलत ट्रैक पड़ चल रहे हो, आपके पास एक गाइडेंस क कमी है, सला सिंग दुनिया में भरे पड़े हैं, तो किसकी सला आपके लिए बेनिफिशल है, और किसकी सला आपके लिए हानिकारक, ये जज़ करना पड़ेगा आपको, मेरी इन बातों पर प्लीज ध्यान जरूर दिजिएगा, without any delay, सुरू करता हूँ, आज का अपना ये व सेट दिये गए हैं, उनके बारे में मैं डिसकस करूँगा, तो चलिए सुरू करते हैं, आज का अपना ये वीडियो, सेट 25, पहला जो इंपोर्टेंट जो लाइनल जी के हैं, वो ये है कि बारत के रास्टे धर्ज के लंबाई और चोड़ाई का अनुपात क्या है, सबसे पहले ये कॉस्टेंस अँचली बहुत ही basic questions है और important भी है, इस page पे जो मैंने highlight कर रखे हैं, वो केवल मैंने important point ही highlight कर रखे हैं, बाकिए सब चीजे मैंने skip कर वा रखे हैं, जो बचे quantity पर belief रखे हैं, वो एकक line को पड़ सकते हैं, जो बचे कंवल quality पर belief करते हैं, तो वो लि तो देखिए अब मुझे एक ची बताईए तीन अनुपात दो में हमाई लंबाई और चुलाई का अनुपात होता है तो इसमें जो सेंटर पे जो सरकल होता है उसमें कितने तिल्य होती है 24 बिलकुर होती है तो कभी कभी कोश्चन्स आपसे यह पूछ लेता है कि सीड्स पर कौन सा रंग होता है तो यह मुझे आप करेंगे कमेंट एक बार कि सीड्स पर कौन सा होता है मद्धे में होता है वाइट फिर उसमें होता है आपका सोक चक्र और नीचे कौन सा होता है सबसे लास्ट में होता है आपका ग्रीन कलर तो देखे क्या था भारत के सविधान सबा ने राश्टी या द्वच का प्रारूप कब अपनाया तो वह अपनाया था 22 जुलाई 1947 को ये भी आपको याद अपना है तो द्वच से संबंदी जो भी सारी बाती थी मैंने आपको किलि प्राइब कर्शन नियमों के अविस्कार कौन है तो ये हैं हमारे न्यूटन देखें न्यूटन से संबंदी मैंने आपको बाते बताई थी कुछ पिछले से पिछले वीडियो में मुझे नंबर याद नहीं है न्यूटन के कुल लॉक इतने थे कितने नियम थे तो ये थे कि हतोड़े को हत्ते से करसने के लिए इसके जमीन पर क्यों मारते है to ये कौन से लौ रहे तो ये फर्सट लौ है तो बाकी ये वी लॉह में आपको बता है थे अगर आपने वह वीडियो नहीं देखें तो आप चाहें तो वह विडियो वाच कर सकते हैं चाहें तो क्योंकि कि मुझे पता है कि आपको बास जीओ का राटा वन जी भी है तो आपको पढ़े मैनेज करना धेट सरे चनल को सुब्सक्राइब कर रख है तो अपने को डिंग आप रिसाइड करें कि आपको कहां से पढ़ना है कहां से नहीं मैं बढ़ता हूं अगले पाइंट की और कि प्रक यह इस कोशन को याद अगना है अगला पॉइंट है कि अध्यादेश जो जारी होता है उसको जारी करने का राइट किसके पास में होता है किसके पास का अधिकार होता है तो यह होता है राश्ट प्रति और राज्ये पास दोनों के पास अगला पॉइंट है राजीव गांध खेल रत्न पुरुजकार सबसे पहले किसको प्राप्त हुआ था तो यह वाता वीश्वनाथन आनंद को अगला है सेट नमबर 26 की बेलूर मट के संस्थापक कौन दे स्वामी विवेकानंद और अगला पॉइंट है हमारे सामने ITDC इसकी फुल फॉर्म क्या है इसकी फुल फॉ अंतम दोरी कितनी सेंटीमेटर होती है तो यह होती है आपकी 25 सेंटीमेटर उसके बाद में मादा अनेपलीज मच्छर सीत जवर के परजीवी को सन प्रेशित करता है करनाटक राज्य में चंदन के घनी जंगल है और भारत में राज्टे कलेंडर 22 मार्च 1957 को प्रारम किया सेट 27 सुंग वंस की स्थापना पुश्य मित्र ने की थी और रबर उत्पादन में अगर्णी देश कौन है थाइलेंड है और मुद्रा इस्वती सबसे अधिक रिणी के लिए लाबदाई होती है भारत के राष्टे गान के गाने का निर्धारी समय कितना होता है तो यह होत है आपका 52 सेकेंड भारत पर आकर्मन करने वाला पहला मंगोल सासक चंगेश खां 1221 था मतलब 1221 में दाए और बीजक के लिखा कौन है तो यह है कपीड़ दास सेट नंबर 28 28 में कुछ चीज़ जाए इंपरिन नहीं है जैसे कि 20 अगस में कौन सा डेस के रूप में मनाया ज राजा राम महान राय को अंग्रेजी ने अंग्रेजों ने भारत का आधुनिक नक्षत्र कहा था तो एक्जाम में कोशन देखे क्या बनता है कि अंग्रेजों ने किसको आधुनिक भारत का नक्षत्र कहा था या भारत का आधुनिक नक्षत्र की संग्या दी थी तो चार न पिर्ट्वी और चंद्रमा के कक्ष तलों में पांच डिग्री का जुकाव होता है तो कितने डिग्री का जुकाव है तो यह आपका 5 डिग्री का सेट 29 सकती स्थल दिल्ली में स्थीथ है और तडित चालक का विसकार बेंजामीन फ्रैंकलीन ने किया था साधान कार्बन स्थील में मुक्यत है कार्बन तथा लुह होता है और भारत की पर्थम नियमित जनगर्णा किस वाइसराय के काल में हुई थी तो उस समय वाइसराय था आपका लॉड हरीपन देखी यह जो टॉपिक है ना आपका जनगर्णा ठीक है तो यह टॉपिक काफी इंपॉरिंट टॉपिक है लास्ट जो जनगर्णा हुई थी वो कभी थी 2011 में ठीक है और अब समय बहुत हो चुका है तो आप यह मैं समझेगा कि यहां से कोई डैम शोर बनने वाला है राइट बढ़ते हैं आगे देखिए चंद्रमा का एक दिन पिर्थवी के कितने दिन के इक्वल होता है एक्जाम में यह पूसता तो यह था पिर्थवी के 14 दिन के बराबर अस्व गोश कनिश के दरबार में था और एक घंटे के समान अंतर के हो इती कब यह हूई थी 1951 से लेकर पart के बीच में पंचवर्सी योजना सुरू इंदर के इसके शुरूबात किस ने गड़ी थी इसके चुरूबात कई थी पंदी जभाहलाल नेहरूने देखिए पंच वर्सी योजना के अंतरगत क्या हुआ था इसके अंतरगत हमारे भारत को कावी बेनेफिट मिला था जैसे सबसे ज़्यादा इंपार्ण जो छेत्र था वो था आपका उद्योख से संबन्दित जैसे आपको पता होगा बिलाई इस बात सही अंतर जो तो देखिए काम की बात अगेन रिपीट कर रहा हूं तुला ध्यान से सुनना कुछ चीदे का पता मैं स्क्रिप्ट कर रहा हूं तो इसके लिए आप पिछले वीडियो बाश कर सकते हैं देखिए बिलाई इस पात सहींतर जो इस्थापित हुआ था वह था सोवेट संग मतल यह वा था बेटेन के सहींतर बात खरें आप से राउर केला इसपास सहींतर कहां पर उड़ी सामय किसकी हल्प से हुआ था जर्मनी के सहींतर और उसके बाद में काफी सारी चीजे हुए थी जैसे बोकारो है बोकारो आपको जहर खड़ में पढ़ता है तो यह भी रूस की म सक्सेस अगर आप सफलता चाहते हैं तो रिवीजर आप करिए टोटल दिन में जितना भी घंटे पढ़ते हैं जो भी आप टाइम निकालते हैं पढ़ने का उसका कम से कम 40 to 50% रिवीजर में जरूर देजिए वरना सिंपल ऐसी होगा आगे बढ़ते जा रहें पिछला बूल जा रहें आगे बढ़ते जा रहें पिछला भूलते जा रहें फिर कहानी गोल डबा गोल बस टोपी पैनिंग के एक्जाम में टोपा बनके वापा सदेंगी हम लोग यहीं तो होगा और यहीं होती है बाकि किसी को मेरी बात का बुरा लग रहा हो तो उसके लिए पिलार मैं चलिए देखे भारते परमाण उर्जया आयोक के पर्थम दक्ष कौन थे डॉक्टर एच जे भाबा और सांभर लवण जीर कहां पर है तो यह आपके राजिस्तान में और सुवर के मास को क्या कहा जाता है तो यह कहा जाता है पोर्ख तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में बसके वर इतना ही और बाकी की जो बुक है सबसे पहले यह बुक हमारी चल रही है ठीक है यह खतम समझ लोगे होने वाली है अब तक आपके एकजाम का नोटिफिकेशन नहीं आया है फ्राफट से पहले इसको खतम करिएगा इसके लिस्ट में जाकर कि आप उसको देख लीजिएगा अगर लगता है पढ़ने का टाइम है अगर आप लगता है कि बिना पड़े सेलक्शन हो पाएगा तो उसके लिए अल्दा बेस्ट जो एक्टिव सब्सक्राबर है उन सब के तो मेरे दिल से उनको अल्दा बेस्ट है लग पढ़िए इन तीनों बॉक का पर्चेस कर सकते हैं मार्केर से या फिर डिस्क्रिप्शन में ऐसे बुक कर लेंगा वहां से बूग को पर्चेस कर लेना जहां से बैस लगता है महां से करें लेकिन पढ़ना तब जब अपना प्रामिस करो कि हां मैं यह बूक पढ़ऊंगा वन्हाफी फास्तु पैसा खर्च करने से कोई फैदा नहीं है वैसे भी शायद बहुत पैसा खर्च कर चुके होंगे आप लोग ऐसी में उम्मित करता हूं बागी रही बात देखिए आपसे जो मैंने क्वेश्चन पुछ है फलाइक के टॉप में कौन सा कलर होता है उसका मु